नमस्कार। पूजा के दौरान या आरती के दौरान क्यों बजाई जाती है घंटी? क्या आपने कभी भी इस बात को सोचा है? इसका बहुत बड़ा रिलेशन है हमारे साइंस से, हमारे धर्म से। हिंदू धर्म बहुत ही अंदर तक साइंस से जुड़ा हुआ है। तो हिंदू धर्म में मंदिरों में घंटी बजाने की परंपरा काफ़ी प्राचीन है। ऐसा माना जाता है कि ईश्वर इससे जागते हैं और आपकी प्रार्थना सुनते हैं। पर क्या आपको पता है कि घंटी बता, बजाने का मतलब सिर्फ भगवान से ही नहीं, बल्कि इसके पीछे एक वैज्ञानिक पहलू और धार्मिक मान्यता भी है। आखिर क्यों घंटी बजाई जाती है और इसका पीछा कैसे एक वैज्ञानिक पहलू से है, आइए हम जानते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि घंटी बजाने का वैज्ञानिक कारण आखिर है क्या। वैज्ञानिकों के अनुसार जब घंटी बजाई जाती है तो उसकी आवाज़ से वातावरण में तेज़ कंपन यानी वाइब्रेशंस उत्पन्न होते हैं, वाइब्रेशंस जनरेट होते हैं, जो वायुमंडल के कारण सिर्फ आसपास ही नहीं बल्कि काफ़ी दूर तक जाते हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कोई भी कंपन, कोई भी वाइब्रेशन अगर आता है फॉर्म में तो वो बहुत दूर तक जाता है, जिसका फ़ायदा यह होता है कि घंटी के कंपन के कारण जो प्रभाव, जो वातावरण है उसमें जितने भी प्रभावी जीवाणु हैं, विषाणु हैं, वायरस हैं, बैक्टीरियाज हैं, वो क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं और हमारे आसपास का वातावरण पूरी तरीके से शुद्ध हो जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, घंटी बजाने से निकलने वाली आवाज़ से सात सेकेंड, सेवन सेकेंड्स तक गूंज बनी रहती है। तो घंटियों की गूंज से हमारे शरीर के सातों चक्र के कुछ समय के लिए सक्रियता जो है वह बढ़ जाती है, जिससे हमारे नकारात्मक विचार खत्म होते हैं और सकारात्मक ऊर्जा से हमारा शरीर भर जाता है। घंटी बजाने का धार्मिक महत्व है क्योंकि कहा जाता है कि देवताओं को घंटा, शंख और घड़ियाल आदि की आवाज़ काफ़ी पसंद होती है और घंटी बजाने से देवताओं की प्रतिमा में चेतना जागृत होती है और वह उपासना करने वाले व्यक्ति की प्रार्थना को ध्यानपूर्वक सुनते हैं, जिससे पूजा का प्रभाव बढ़ जाता है। घंटी बजाने से देवताओं के समक्ष आपकी हाजिरी लग जाती है और स्कंद पुराण के मुताबिक घंटी से जो ध्वनि निकलती है वह ओम की ध्वनि होती है। इसलिए माना जाता है कि जब कोई मंदिर में घंटी बजाता है तो वह उसे ओम के उच्चारण के जितना ही फल प्राप्त होता है, पुण्य प्राप्त होता है। तो यह था घंटी बजाने का एक वैज्ञानिक कारण, साथ ही साथ घंटी बजाने का जो धार्मिक कारण। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर ऐसे ही और वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं कि आप और कौन सी वीडियोस, कौन से ऐसे साइंटिफिक और इस तरीके के टॉपिक्स पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में।
तब तक कीप टेक केयर, बाय।